सोने की तर्ज पर चांदी भी अब चमक रही है, यानी महँगी हो रही है। हालाँकि gold और Silver में जो हालिया तेजी आई है उसमें gold ने बाजी मार ली है, लेकिन माना अब ये जा रहा है कि Silver में भी अच्छी खासी तेजी देखने की संभावनाएँ हैं। Silver भी अब पीछे नहीं रहने वाली, चांदी भी पीछे नहीं रहने वाली। तो ऐसे में निवेशकों के मन में कई सारे सवाल हैं कि क्या अब उनको चांदी पे दाव लगाना चाहिए, क्या अब उनको चांदी खरीदनी चाहिए। ऐसे तमाम सवाल हैं जो इन्वेस्टर्स के मन में है, लोगों के मन में है, और इन सभी सवालों के जवाब हम जानेंगे इस वीडियो में। और ये सब समझाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एच डी एफ सी सिक्योरिटीज से अनुज गुप्ता जी, हेड है commodities एंड करेंसीज की। सर बहुत बहुत शुक्रिया BizTak को अपना समय देने के लिए। सर सबसे पहला सवाल तो मेरा यही होगा कि सोने के बाद क्या अब चांदी की कीमतों में हमें उछाल देखने को मिल सकता है? क्या लोगों को ऐसे वक्त में चांदी पर दाव लगाना चाहिए? क्या वो चांदी अब खरीद सकते हैं कि नहीं?
गुड इवनिंग। देखिए, अ, अगर आप चेक करेंगे जनवरी से लेकर अभी तक तो Silver ने करीबन बाईस परसेंट का रिटर्न दिया है, जबकि अगर आप gold को देखेंगे तो gold करीबन सत्रह परसेंट के रिटर्न है। तो ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि Silver ने gold को आउट परफॉर्म किया है और ये महज पिछले करीबन दस से बारह दिनों में ही देखा गया है कि Silver ने अच्छे रनअप यहाँ देखने को मिला। और आज हमने देखा कि Silver ने अपना नया उच्चतम स्तर 93,379 का बनाया है एमसीएक्स में। हालाँकि अगर आप इंटरनेशनल मार्केट की बात करेंगे तो वहाँ पर अभी बत्तीस डॉलर के आसपास के भाव चल रहे हैं। तो हमने देखा कि अ, जो Silver का भाव था वो यहाँ पर डोमेस्टिक मार्केट में लाइफ टाइम हाई चल रहा है। हालाँकि आज अगर हम बात करें तो gold ने भी अपना उच्चतम स्तर करीबन चौहत्तर हजार चार सौ ग्यारह का नया हाई बनाया। तो आज के दिन में अगर हम देखें तो gold और Silver दोनों ने ही उच्चतम स्तर बनाते हुए दिखाई दिए। तो हमें लग रहा है कि अभी जिस तरीके से मार्केट का माहौल चल रहा है, रिसेंटली हमने एक जियोपॉलिटिकल टेंशन ईरान में एस्केलेट होता हुआ देखा और हमने ये भी देखा कि इस बार चांदी की डिमांड बढ़ती हुई दिखाई दी है। तो जो अभी फंडामेंटल फैक्टर चल रहे हैं उसके चलते लगता है कि आगे भी Silver की डिमांड बढ़ सकती है और इसी तरीके से Silver में जो मोमेंटम बना है वो आगे भी कंटिन्यू रह सकता है।
लेकिन सर सवाल ये वही बरकरार है कि निवेशकों को जो लोग खरीदना चाहते हैं वो खरीदे या नहीं?
देखिए, हमने हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि GOLD-SILVER में निवेशक जो हैं इन्वेस्टेड रह सकते हैं। जो भी रेट मिलता है उनको वो स्टैगर्ड वे में स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी में इन्वेस्ट रहें। हालाँकि उनको अपने पोर्टफोलियो का दस से बीस परसेंट के बीच अपने पोर्टफोलियो को GOLD-SILVER में डाइवर्सिफाई करना चाहिए। तो हमारा मानना है कि जिस तरीके से मोमेंटम बना है, निवेशकों को यहाँ पर भी GOLD-SILVER में निवेश करना चाहिए। निवेश का मतलब है एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी बना के अगर आप एक साल का व्यू लेके चलते हैं तो हमें लगता है कि जो अभी भाव चल रहे हैं यहाँ से भी अगर स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी बाय करते हैं, हर लेवल पर एंट्री करते हैं, स्टैगर्ड वे में इन्वेस्टमेंट करते हैं या एसआईपी के फॉर्म में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उनको आगे भी अच्छे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं।
जी बिल्कुल सर, जैसा कि अभी आपने थोड़ी देर पहले भी बताया कि चांदी अपने ऑल टाइम हाई पर है, तो ऐसे सर चांदी का क्या आउटलुक रहेगा?
देखिए, हमारा मानना है कि अगर हम एक लॉन्ग टर्म विजन की बात करें एक या दो साल की, तो हमें लगता है कि चांदी एक लाख दस हजार तक जा सकती है। इंटरनेशनल मार्केट की अगर बात करें तो अभी भाव करीबन बत्तीस डॉलर के आसपास चल रहे हैं। हमें लगता है कि चांदी का भाव आपको चालीस डॉलर से लेकर बयालीस डॉलर तक के लेवल दिखा सकता है और जो इसका लाइफ टाइम हाई था करीबन forty nine thousand forty nine point eight zero dollar का, वो भी यहाँ पर देखने को मिल सकता है। हमें लगता है कि चांदी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और एक लॉन्ग टर्म में एक एक लाख दस हजार तक के लेवल आपको चांदी में देखने को मिल सकते हैं।
तो आप कह रहे हैं कि एक लाख तक चांदी जा सकता है, एक लाख तक, ये आपका अनुमान है। जी सर, लेकिन सर सवाल तो ये भी है कि चांदी में जो ये तेज़ी आई है इसके पीछे वजह क्या है, वो बड़ी वजह क्या कहेंगे आप?
देखिए, यहाँ पर दो तीन वजह हमने चांदी में देखी है। एक तो अगर हम बात करें जियोपॉलिटिकल टेंशन की, जिसकी वजह से हमने देखा कि safe haven demand gold silver में देखने को मिली है। रिसेंटली हमने देखा कि ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं वो एक हादसे में शिकार हुए हैं और उनकी उसमें दुर्घटना भी हो गई है। तो कहीं ना कहीं उसकी वजह से एक नया एस्केलेशन जियोपॉलिटिकल टेंशन हमने होते हुए देखी है, तो उससे काफी हद तक GOLD-SILVER को सपोर्ट मिला है। दूसरा महत्वपूर्ण कारण सेंट्रल बैंक्स की खरीदारी है। सेंट्रल बैंक्स ने पिछले दो सालों में काफी क्वांटिटी में बुलियंस को अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया है। तीसरा इंपॉर्टेंट कारण भारतीय डिमांड है। अगर आप देखेंगे तो इस साल gold के मुकाबले सोने में का काफी इंपोर्ट India ने किया है। कहीं ना कहीं उसकी वजह से हमने देखा है कि चांदी की डिमांड बढ़ी है।
हम्म।
और एक महत्वपूर्ण पॉइंट, चांदी का जो यूसेज है वो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के तौर पर, इंडस्ट्रियल मेटल के तौर पर काफी देखने को मिला है। Artificial intelligence, solar panel, electric vehicle, सभी के अंदर चांदी का यूज होता हुआ दिखाई दिया है। तो कहीं ना कहीं चांदी का जो इंडस्ट्रियल यूसेज है वो इंक्रीज हुआ है, जिसकी वजह से चांदी की डिमांड India के अंदर, इवन पूरे ही वर्ल्ड के अंदर बढ़ती हुई दिखाई दी है।
जी बिल्कुल, डिमांड तो बढ़ रही है, लेकिन सर अगर मैं पूछूं कि चांदी और इकोनॉमी का क्या कनेक्शन है तो इस पे क्या टेक रहेगा आपका?
देखिए, चांदी और इकोनॉमी का कनेक्शन है, बिल्कुल कनेक्शन है, क्योंकि जो हम अभी टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर हो, चाहे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर हो, चाहे वो सोलर पैनल को लेकर हो, चाहे वो मेडिकल की बात हो, चाहे वो आपके जो डिफेंस इक्विपमेंट्स है उनकी बात हो, सभी के अंदर हम देख रहे हैं कहीं ना कहीं, चाहे आपके मोबाइल सेट्स हो, सभी के अंदर चांदी का यूसेज देखने को मिला है। और हमने भी रिसेंटली देखा कि अगर आप 2023 में जाएंगे तो हमने देखा कि जो चाइना था वो काफी लोअर लेवल पे था। चाइना में हमने बिल्कुल एक सेल ऑफ आते हुए देखा था, तो चाइना ने रिकवर लेता हुआ दिखाई दिया है। तो इनफैक्ट अगर आप यहाँ से जो इंडस्ट्रियल मेटल है, जिसमें आप कॉपर को चेक करें, लेड को चेक करें, एल्यूमिनियम को या जिंक को, सभी के अंदर एक काफी अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। तो केवल चांदी में ही नहीं, जितने भी आपके इंडस्ट्रियल मेटल है सभी के अंदर तेजी देखने को मिले। तो इसका मतलब ये कि चांदी एक इंडस्ट्रियल मेटल के तौर पर है, तो जैसे जैसे इकोनॉमी ग्रो करेगी वैसे वैसे इंडस्ट्रियल मेटल का यूसेज बढ़ेगा। तो अगर इंडस्ट्रियल मेटल का यूसेज बढ़ रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि इकोनॉमी के अंदर इंडस्ट्रियल गतिविधि जो है वो बढ़ रही है। हमने रिसेंटली यूएस के डेटा आते हुए देखे जिसमें क्लियर ये दिख रहा था कि ग्लोबल फ्रंट पे इंडस्ट्रियल एक्टिविटी बढ़ी है। तो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी अगर बढ़ी है तो इंडस्ट्रियल मेटल का यूसेज बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। तो हमने देखा है कि उसकी वजह से कहीं ना कहीं चांदी के अंदर जो डिमांड है वो बढ़ती हुई दिखाई दी और उसके भावों में एस्केलेशन हुआ है। तो मुझे लगता है कि जो, और दूसरी बड़ी बात की जो इन्वेस्टमेंट बाइंग है, चाहे वो चांदी के सिल्वर ईटीएफ में हो, चाहे वो एमसीएक्स के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उसमें हो, या फिजिकल डिमांड हो, वो भी यहाँ पर बढ़ती हुई दिखाई दी है। तो चांदी का यूसेज इंडस्ट्रियल एक्टिविटी के साथ साथ इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी के तौर पर भी देखा गया है।
तो एक बड़ा योगदान चांदी का इकोनॉमी में है सर। लेकिन सर, जब मैंने आपसे सवाल किया था कि लोगों को क्या खरीदना चाहिए, चांदी खरीदना चाहिए कि नहीं, तो आपने कहा कि gold और सिल्वर दोनों में ही आ, लोग जो है वो निवेश कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं पूछूं सर स्पेसिफिकली लोगों को gold खरीदना चाहिए या चांदी खरीदनी चाहिए, खरीदना चाहिए, तो आप क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, gold और सिल्वर में आ, आ, आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं। जैसा कि मैंने ये भी कहा कि आपके टोटल पोर्टफोलियो का 10 से 20 प्रतिशत gold सिल्वर में होना चाहिए। तो अगर आ, हम देखें तो gold ऑलरेडी काफी हाइस पे खड़ा है और सिल्वर अभी उतना इंक्रीज नहीं हुआ है, क्योंकि सिल्वर अभी भी अंडर परफॉर्मेंस, क्योंकि अगर आप इसको कंपेयर करते हैं gold सिल्वर के रेशो के अकॉर्डिंग तो सिल्वर अभी भी अंडर परफॉर्मेंस में है। तो अगर किसी को इन्वेस्टमेंट करना है तो इस टाइम हमें लगता है कि चांदी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, क्योंकि जिस तरीके से हम इसका यूसेज देख रहे हैं हमें लगता है कि चांदी आगे आउट परफॉर्म कर सकता है। तो अगर कोई इन्वेस्टर बुलियंस में इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो मुझे लगता है कि उनको fifty fifty percent, fifty percent gold में और फिफ्टी परसेंट सिल्वर के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। हमें लगता है कि इस बार चांदी जो है वो आउट परफॉर्म करता हुआ दिखाई देगा gold को।
ठीक है, तो gold को चांदी आउट परफॉर्म करता दिखाई देगा, ऐसे में निवेशकों को चांदी में ज़रूर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ये सलाह रहेगी आपकी। सर बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, हमारे समा-, तमाम सवालों के जवाब देने के लिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि दर्शकों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए BIZ Tak। बहुत बहुत शुक्रिया सर।
हमने यहाँ पर जो भी डिस्कस किया है ये नॉलेज के लिए, इंफॉर्मेशन के लिए है। निवेशक को रिस्क, अपने रिस्क को मेजर करके commodity market में ट्रेड करना चाहिए और जो भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया है उसमें हमारी पर्सनल पोजीशन नहीं है।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, Silver, gold और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।